Hello बच्चों, आज हम पढ़ने वाले हैं रस्किन बॉन्ड द्वारा जो इसके राइटर हैं चैप्टर नंबर टू के, जिसका नाम है The ADVENTURE OF TOTO। तो बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो चलिए इसे जल्दी से समरी को स्टार्ट करते हैं। तो इस समरी में मैं पहले आपको बेसिकली बता देता हूँ कि इस पूरी समरी में या फिर इस पूरी कहानी में रस्किन बॉन्ड जो राइटर हैं वो हमें क्या बताते हैं। तो रस्किन बॉन्ड जो है वो कहते हैं कि यहाँ पे एक टोटो नाम का जो मंकी रहता है, एक बंदर रहता है जो कि काफ़ी शरारती रहता है और उसे राइटर के जो ग्रैंडफादर रहते हैं, ग्रैंडपा जो रहते हैं वो लाते हैं तो उनकी ग्रैंड मदर किस तरह से गुस्सा होती हैं और किस तरह से जो मंकी रहता है वो घर में तबाही मचाता है या फिर सभी को परेशान करता है। सो लेट्स स्टार्ट इट. तो यहाँ पे जो चैप्टर नंबर टू है, यहाँ पे जो रस्किन बॉन्ड है वो बहुत ही अच्छे राइटर हैं और आप सभी उन्हें बहुत अच्छी तरीके से जानते होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे जो टोटो रहता है वो उसे जो ग्रैंडपा रहते हैं राइटर के, वो एक मार्केट में से टोंगा ड्राइवर होता है वहाँ से ख़रीदते हैं। तो उसे जब वो ख़रीदते हैं तो वो उस समय मतलब कि उस टाइम पे फाइव रुपीज़ में उन्हें ईज़िली मिल जा, मिल जाता है। फिर जो टोंगा ड्राइवर रहता है वो उस उस वो उस बंदर को मतलब वो बंदर जो था, वो जो मंकी था वो बहुत आ, मतलब छोटा था और रेड कलर का था। तो उस जो टोंगा ड्राइवर रहता है उसे दादाजी के हवाले कर देता है। तो दादाजी उसे जब अपने घर लाते हैं तो राइटर कहते हैं कि जो राइटर की ग्रैंड मदर थी वो काफ़ी जब भी भी कोई नया एनिमल आता था या फिर मतलब कि जो राइटर के जो ग्रैंडपा हैं उनका एक खुद का जू था, मतलब चिड़ियाघर था। तो उस जू में जब दादाजी कोई भी नया एनिमल या बर्ड्स कुछ भी लाते थे तो दादी जी बहुत ज़्यादा मतलब कि उन्हें परेशान करती थी या फिर मतलब बहुत ज़्यादा स्क्रीम करती थी, चिल्लाती थी और he is not very, she is not very happy with this, क्योंकि उन्हें नहीं पसंद था कि, कि कोई जानवर को घर में लाया जाए, इसीलिए उन्हें ये सब नहीं अच्छा लगता था। तो इसके बाद जो दादी जी थी वो हंगामा करेंगी या फिर वो शोर मचाएंगी, इसी सोचकर उन लोगों ने आ, मतलब कि राइटर ने और उनके ग्रैंडपा ने आ, उसे अपनी कोठरी में एक मतलब अपने रूम में एक मतलब कि सीक्रेट जगह थी, वहाँ पर उसे कस के बांध के रख दिया था, ताकि और सोचते थे कि जब उनकी ग्रैंड मदर हैप्पी होंगी तब वे उनके सामने उस मंकी को पेश कर देंगे, मतलब उनके सामने उस मंकी को ला दें ला देंगे ताकि उस मंकी को कोई भी दिक्कत, सॉरी जो ग्रैंड मदर हैं वो उस समय खुश रहें और समय का सही उपयोग करके मतलब कि करेक्ट यूज़ करके उसे आ, जो टोटो था उसे सबके सामने पेश करेंगे, मतलब सबके सामने लाएंगे। तो अब चलिए और आगे अपनी कहानी को, सॉरी स्टोरी को बढ़ाते हैं। इसके पहले मैं आपको बता दूं कि आप इस पूरी स्टोरी को एक बार ज़रूर फिर अपने से सेल्फ स्टडी कर लीजिएगा, तब आपको बेहद अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा या और ये आपको कहानी पूरी अच्छी तरीके से समझ में आएगी, ये मैं आपसे हंड्रेड एंड टेन परसेंट कहता हूँ। तो चलिए अब आ, आगे की तरफ बढ़ते हैं। And after some time when the uh, writer's grandpa returned, then he saw that uh, Toto उस समय बहुत ज़्यादा हुड़दंग, मतलब आप कह सकते हैं बहुत ज़्यादा तबाही मचाता है और वहाँ पे बहुत सारा नुकसान कर देता है। जितने भी आस-पास में सजावटी थी, दीवार में सजावटी जितने भी चीज़ें थी, उन सभी को टोटो फा फाड़ देता है। और उन्हें फाड़ने के बाद फिर जो राइटर होते हैं वो उन्हें पहले देखते हैं तो वो सोचते हैं कि लगता है दादाजी अब ज़रूर कुछ टोटो को बोलेंगे, लेकिन राइटर की सोच से अलग हुआ। जो उनके ग्रैंडपा थे वो कुछ नहीं बोले, बल्कि वे उससे हैप्पी दिख रहे थे, मतलब he was glooming to see Toto. So अब आगे जब राइटर जब आगे बढ़ते हैं तो कहते हैं कि इसके बाद जो ग्रैंडपा थे राइटर के, वो टोटो को ऐसी जगह रखते हैं जहाँ पर काफ़ी सारे पहले से ही एनिमल्स थे, जैसे टर्टराइज और और सा और कई सारे जानवर जानवर एनिमल्स जैसे रैबिट डैश जितने भी होते हैं। तो दो तीन दो तीन एनिमल वहाँ पर पहले से ही थे। तो वहाँ पे दादाजी उस टोटो को बांध देते हैं। तो उसके बाद लेखक अपने स्टोरी को और आगे बढ़ाते हैं और कहते हैं कि जो बंदर रहता है वो वहाँ पर भी काफ़ी तबाही मतलब मचा देता है। और जो टोटो के सामने जब वे लोग खाना रखते हैं तो वो खाना भी नहीं खाता है और उसे फेंक देता है। मतलब काफ़ी ज़्यादा वो टोटो इन लोगों को परेशान करता है और उछल कूद करता है। तो इस तरह से जो राइटर हैं वो अब इस टोटो की टोटो के बारे में बता रहे हैं कि टोटो का व्यवहार कैसा था। अब राइटर हमें ये बताएंगे कि टोटो का टोटो कितना शरारती था, टोटो कितना शरारती था ये तो बता चुके, लेकिन अब ये बताएंगे कि टोटो किस प्रकार का था। तो अब राइटर कहते हैं कि एक दिन उनके जो ग्रैंडपा थे वो सहारनपुर गए थे अपनी पेंशन लेने के लिए, क्योंकि वे कोई शायद सरकारी जॉब करते होंगे। तो वहाँ पर उन्होंने टोटो को एक अस्तबल में रखा था। तो अस्तबल में टोटो के जाति का उनका टोटो का भी ग्रैंडपा राइटर ने उसे नाम दिया है डंकी को, टोटो का ग्रैंडपा। तो वो अपने जो टोटो था वो देखते हैं कि जो टोटो था वो अपने ग्रैंडपा को भी परेशान कर रहा था। तो इसे देखकर राइट राइटर के ग्रैंडपा को एक बात तो ज़रूर समझ में आई कि टोटो जो है वो बहुत ही ज़्यादा शरारती है, वो बहुत ही ज़्यादा नॉटी है। तो ये देखकर वे मन ही मन में मतलब अंदर ही अंदर से एक टाइप का हैप्पी हुए और फिर वहाँ से चले गए। फिर अगले फिर राइटर जो हैं वो दूसरी घटना के बारे में बताते हैं। बताते हैं कि जब टोटो वहाँ पर बहुत दिनों तक रह चुका, तब वे उसे अपने ग्रैंड मदर के सामने भी लाए थे। तो ऐसे ही दिन मतलब कि जो डे हुआ वो पास होता गया। फिर उसके बाद ये एक दिन जब तो आप वो बता रहे हैं राइटर कि टोटो कैसे नहाता था। तो टोटो जो था वो पा, गर्म पानी से नहाता था ठंडी के समय में और उस टब में बैठ जाता था। टब में बैठ के नहाता था और जब कोई उसे देखकर हंस पड़ता था तो तब टोटो नहाता ही नहीं था मतलब तब वो नहाता ही नहीं था, उस टब से बाहर निकल जाता था और टोटो अच्छी तरह से साबुन भी लगा के नहाता था। ये राइटर की काफ़ी मज़ेदार बात है। तो इसके बाद फिर राइटर आगे बताते हैं एक दो शरारतों का और वर्णन करते हैं और उसके बाद राइटर जो हैं वो कहते हैं कि टोटो एक ऐसा एनिमल था जिसे वे लोग ज़्यादा दिन तक नहीं रख सकते थे क्योंकि वे उनके घर में बहुत ज़्यादा नुकसान करता था। इसीलिए टोटो को ग्रैंडपा ने खुद उसे फिर से बेच दिया और इस प्रकार से इस स्टोरी को का भी राइटर अंत करते हैं। तो अगर आपको कहीं भी परेशानी हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता दें और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें।